U19 world cup Sri Lanka ने खराब शुरुआत के बाद जीत के लिए संघर्ष किया, जबकि न्यूजीलैंड रविवार को दक्षिण अफ्रीका के विभिन्न स्थानों पर अंडर-19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2024 की कार्रवाई के तीसरे दिन नेपाल के खिलाफ आसानी से विजेता बन गया। किम्बरली ओवल में Sri Lanka ने जिम्बाब्वे को 29 रन DLS विधि से हराया। जिम्बाब्वे की पारी की शुरुआत में के बाद Sri Lanka मुश्किल में पड़ गया, लेकिन दिनुरा कालूपहाना के अर्धशतक ने उन्हें 200 के पार पहुंचाने में मदद की।
बाजी तूफानी
अनुशासित और सटीक गेंदबाजी प्रदर्शन ने उन्हें जिम्बाब्वे पर जीत दिलाने में मदद की। पूर्वी लंदन में स्नेहित रेड्डी के ठोस शतक के दम पर न्यूजीलैंड U19 पुरुष CWC 2024 में 300 रन का आंकड़ा पार करने वाली पहली टीम बन गई। प्रतिभा की चिंगारी के बावजूद नेपाल का बल्लेबाजी प्रयास ब्लैक कैप्स से मेल नहीं खा सका। वे अंततः बफेलो पार्क में पर्याप्त अंतर से हार गए। जिम्बाब्वे के कप्तान मैथ्यू शॉन केन ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और शुरुआती तेज कोहल एक्सटीन और अनेसु कामुरिवो ने अपने शुरुआती स्पेल में आक्रामक प्रदर्शन करते हुए पहले 5 ओवरों में Sri Lanka के 3 विकेट ले लिए।
बाजी
Sri Lanka के कप्तान सिनेथ जयवर्धने की महत्वपूर्ण भूमिका थी, जिन्होंने प्रभावशाली एक्सटीन की सीमिंग डिलीवरी को बढ़त दी। इसके बाद रविशन डी सिल्वा और रुसांडा गमागे ने कठिन विकेट पर पारी को फिर से बनाने की तैयारी की, जिसमें शेवरॉन ने कड़ी गेंदबाजी और तेज क्षेत्र रक्षण के साथ कार्यवाही पर नियंत्रण स्थापित किया। आखिरकार इस जोड़ी पर दबाव आ गया और 52 रन की साझेदारी आखिरकार 26वें ओवर में टूट गई, जब पनाशे तारुविंगा मिडिल स्टंप उखाड़ दिया।
गमागे का।
रविन शान जल्द ही आउट हो गए और Sri Lanka एक बार फिर बैकफुट पर आ गया। इसके बाद दिनुरा कलपुहाना और शारुजन शनमुगनाथन ने कुछ आक्रामक क्रिकेट से गति बढ़ा दी। कलपुहाना 55 में से 60 ने 2 छक्कों सहित 8 चौके लगाए, जिससे Sri Lanka को वापसी करने में मदद मिली, इससे पहले कि वह डीप में कैच की पेशकश करने वाले शॉन केन के पास गिर गए। षणमुगनाथन के सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद Sri Lanka की ओर से आखिरी धक्का रुका और टीम 204 रन पर। युवा शेवरॉन को अपनी बल्लेबाजी पारी की शुरुआत में उन्हीं कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, क्योंकि Sri Lanka के स्पिनर जल्दी ही एक्शन में आ गए थे। विश्व लाहिरू चुस्त और प्रभावी थे। उन्होंने अपने 4 ओवरों में केवल 3 रन दिए, साथ ही शुरुआती सफलता भी दिलाई। प्रतिभाशाली मालशा थारुपत्थी ने जल्द ही अपने स्पिन पार्टनर का समर्थन किया, नाथनियल हलबंगाना को 10 रन पर आउट कर दिया। थारुपथी ने इसके बाद कालूपुहाना की गेंद पर पनाशे थारुविंगा को आउट करने के लिए एक शानदार कैच भी लपका और एक महत्वपूर्ण तीसरा विकेट लिया, क्योंकि बारिश के कारण खिलाड़ियों को मैदान से बाहर जाना पड़ा।